हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों, आज का टॉपिक है नाभिकीय रिएक्टर। और नाभिकीय रिएक्टर दोस्तों क्या है और इसके विभिन्न भाग, इसकी कार्यविधि और इसके उपयोग, सब कुछ दोस्तों इस वीडियो में हम आज चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिए। और हाँ दोस्तों, इसको मैं पूरा विधिवत समझाऊंगा, आप लोगों को लिखना होगा तो लिख लीजिएगा, नहीं तो दोस्तों नाभिकीय रिएक्टर आपके बुक्स में बहुत अच्छा से लिखा होगा तो आप लोग बुक से लिखिएगा, ठीक है ना। और इसको मैं केवल आपको समझाऊंगा पूरा डायग्राम के माध्यम से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा दोस्तों सामान्य परिचय कि सबसे पहला नाभिकीय रिएक्टर या परमाणु भट्टी सन 1942 में एनरिको फर्मी के निर्देशन में शिकागो विश्वविद्यालय में बनाया गया था। मतलब दोस्तों जो नाभिकीय रिएक्टर है इसमें दोस्तों जो नाभिकीय विखंडन से न्यूट्रॉन की बमबारी की जाती है तो ऊर्जा उत्पन्न की जाती है दोस्तों। इसकी सर्वप्रथम 1942 में एनरिको फर्मी के निर्देश, निर्देशानुसार, मतलब दोस्तों निर्देशन का काम कौन कर रहे थे? एनरिको फर्मी जी, और शिकागो विश्वविद्यालय में बनाया गया था। इसी के कारण दोस्तों उन्नीस में फर्मी को नाभिकीय अपक्रियाओं की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार भी प्रदान किया गया था। तो ये बेसिक था दोस्तों अपना, ये है नाभिकीय रिएक्टर का भट्टी, और इसमें दोस्तों पांच भाग मुख्य रूप से है। तो पहला दोस्तों अपना भाग होता है नाभिकीय ईंधन, ठीक है। तो आप लोग चाहे तो लिखते चलें। पहला दोस्तों नाभिकीय ईंधन, क्योंकि मैं पूरा समझाऊंगा और आपको पूरा समझ में आ जाना चाहिए। नाभिकीय ईंधन, ईंधन दोस्तों चाहिए हमको क्या? ईंधन। तो समझिएगा कि पहले तो समझे ईंधन क्या है। ईंधन दोस्तों वह पदार्थ है जिसके माध्यम से हम क्या करते हैं, नाभिकीय विखंडन कराते हैं, जिससे हम ऊर्जा उत्पन्न करते हैं, उसे ईंधन कहते हैं। तो आपको लिखना है क्या दोस्तों कि नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन के रूप में समानता यूरेनियम और प्लूटोनियम का प्रयोग किया जाता है। याद रखिएगा दोस्तों, प्लूटोनियम, यूरेनियम और प्लूटोनियम, इन दो चीजों का अपन प्रयोग करते हैं, ठीक है। कि नाभिकीय ईंधन के रूप में यूरेनियम और प्लूटोनियम का उपयोग किया जाता है, जो कि दोस्तों इनको हम नाभिकीय ईंधन में क्षणों के रूप में प्रयुक्त करते हैं। यहां पर दोस्तों जो जैसे ये नाभिकीय ईंधन हो गया, ये नाभिकीय ईंधन हो गया, नाभिकीय ईंधन हो गया दोस्तों, जैसे समांतर क्रम में नाभिकीय ईंधन लगा दी गई है ना, समांतर क्रम में, और इसमें दोस्तों बीच बीच में मंदक लगा दी जाती है। सभी के सभी नाभिकीय ईंधन नहीं है, कुछ ईंधन है कुछ मंदक है, और दोस्तों ये नियंत्रक क्षणें होती हैं। तो पहला अपना टॉपिक क्या है? नाभिकीय ईंधन। तो दोस्तों नाभिकीय ईंधन हम समानता यूरेनियम और प्लूटोनियम का प्रयोग करते हैं, है ना। इन दोस्तों नाभिकीय ईंधन के रूप में क्षणों के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, जिन्हें एल्यूमिनियम पात्र में बंद करके रखा जाता है, इन्हें ही ईंधन तत्व कहते हैं। क्लियर दोस्तों, ईंधन तत्व क्या है कि नाभिकीय ईंधन के रूप में समानता यूरेनियम या प्लूटोनियम का प्रयोग किया जाता है, है ना। और दोस्तों नाभिकीय ईंधन को हम क्षणों के रूप में प्रयुक्त करते हैं, जिन्हें एल्यूमिनियम के पात्र में बंद करके रखते हैं, इन्हें ही दोस्तों ईंधन तत्व कहते हैं। अब दोस्तों तीन से चार बार मैंने समझा दिया, और आप लोग यार यदि एक दो तीन बार आप पढ़ भी लेते हो ना, समझ भी लेते हो ना, तो आप अपने से भी लिख सकते हो। कई लोग कहते हैं कि सर आप थ्योरी पूरा लिखो, तो दोस्तों इतना लंबा ज्यादा थ्योरी हो जाता है यार कि लिखने में बहुत टाइम लगे, इसलिए प्रोवाइड नहीं करा पाता हूं आपको वीडियो, इसलिए कुछ थ्योरी मैं नहीं लिख पाता हूं, तो आप लोग इसको मैनेज करें।
अपने बुक से अध्ययन करें, बुक में पूरा विधिवत समझाया गया है, लेकिन उसको आपको समझ में नहीं आ रहा, इसलिए मैं बना हूं आपको समझाने के लिए। तो समझिए एक बार पुनः, नाभिकीय ईंधन क्या है दोस्तों? नाभिकीय ईंधन के रूप में यूरेनियम या प्लूटोनियम का हम प्रयोग करते हैं, जिनको दोस्तों छड़ के रूप में प्रयुक्त करते हैं और इन्हें हम एल्यूमिनियम के पात्र में बंद करके रखते हैं और जिन्हें दोस्तों हम क्या कहते हैं, ईंधन तत्व कहते हैं। क्लियर है ना? तो ईंधन तत्व क्लियर हो गया। दूसरा अपना है दोस्तों मंदक। दूसरे नंबर में आपको टॉपिक डालना है मंदक। चीजें समझे, मंदक। मंदक क्या है? तो मंदक का अर्थ होता है दोस्तों किसी भी क्रिया को थोड़ा सा धीमा करना, किसी भी क्रिया को धीमा करना। तो लिखना क्या है कि नाभिकीय विखंडन में, है ना, नाभिकीय विखंडन में उत्पन्न तीव्रगामी न्यूट्रॉनों को मंद करने के लिए मंदक का उपयोग किया जाता है, जो कि ईंधन, जैसे ईंधन तत्व होता है, ईंधन तत्व के एक दूसरे के समांतर रखे होते हैं, जो कि मंदकों के द्वारा एक दूसरे को पृथक होते हैं। और मंदक के रूप में प्राय दोस्तों या तो जल हो सकता है, भारी जल हो सकता है, ग्रेफाइट आदि का प्रयोग करते हैं। जैसे देखिएगा एक दूसरे को पृथक करते हैं, जैसे आपके पास ये आपके पास दोस्तों ईंधन तत्व है, इसके बाद मंदक लगा दिया गया, फिर ईंधन तत्व, फिर मंदक, फिर ईंधन तत्व, फिर मंदक, फिर ईंधन तत्व, फिर मंदक, फिर ईंधन तत्व, फिर मंदक। इस क्रम में दोस्तों समांतर क्रम में व्यवस्थित रहती है, ताकि हर एक ईंधन तत्व का, है ना, मंदक के रूप में दोस्तों जो छड़े लगी होती हैं काम करें। तो दूसरा मंदक है। मंदक में आपको क्या लिखना है दोस्तों कि नाभिकीय विखंडन से उत्पन्न तीव्रगामी न्यूट्रॉनों को मंद करने के लिए मंदक का प्रयोग किया जाता है, है ना। मंदक को ईंधन के ही एक दूसरे के समांतर रखे जाते हैं और एक निश्चित क्रम से एक दूसरे से पृथक रहते हैं, जो कि नियंत्रण करते हैं। मंदक के रूप में हम भारी जल या ग्रेफाइट का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। इतना आपको लिखना है। मंदक के रूप में हम दोस्तों भारी जल या ग्रेफाइट का प्रयोग करते हैं। ऐसा क्यों करते हैं दोस्तों? ताकि जब नाभिकीय विखंडन हो तो ज्यादा से ज्यादा मात्रा में न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन उत्पन्न होता है, तो दोस्तों ये विस्फोटक का रूप ना ले ले, अत्यधिक खतरनाक ना हो जाए, इसलिए दोस्तों अपन नाभिकीय मंदक के रूप में प्रयोग करते हैं। क्लियर है? दो चीजें क्लियर दोस्तों। तो नाभिकीय मंदक क्या है? नाभिकीय विखंडन से उत्पन्न तीव्रगामी न्यूट्रॉनों को मंद, मंद करने के लिए दोस्तों या मंद करने के लिए दोस्तों मंदक का प्रयोग करते हैं। ये ईंधन के समानांतर होते हैं, ये ईंधन तत्व के समानांतर रखे जाते हैं, है ना। और दोस्तों इनका हम इनके रूप में दोस्तों भारी जल, ग्रेफाइट आदि का प्रयोग करते हैं, ठीक है। ये हो गए दोस्तों। अब अगला अपना दोस्तों नियंत्रक क्षण, तीसरा नंबर आप लोग डाल लें हेडिंग। और नियंत्रक क्षण क्या है तो दोस्तों लिखना है आपको कि रिएक्टर में, ये जो आपका नाभिकीय रिएक्टर है, ये दोस्तों जो पूरा नाभिकीय रिएक्टर है, इस नाभिकीय रिएक्टर में विखंडन की क्रिया पर नियंत्रण रखना आवश्यक होता है, नियंत्रण रखना होता है। इसलिए दोस्तों नियंत्रक के रूप में कैडमियम या बोरान की छड़ें प्रयुक्त की जाती है। इन छड़ों को नियंत्रक छड़ें कहते हैं। ये छड़ें दोस्तों न्यूट्रॉन को अवशोषित कर लेती हैं, जिससे नाभिकीय विखंडन नियंत्रित हो जाता है। मैं जितना बोल रहा हूं, जितना समझा रहा हूं, उतना आप लिख दोगे काफी है।
कि नाभिकीय रिएक्टर में नाभिकीय विखंडन की क्रिया को नियंत्रण रखना आवश्यक होता है और नियंत्रक के रूप में हम कैडमियम या दोस्तों बोरान के क्षण का प्रयोग करते हैं, जो दोस्तों की नाभिकीय विखंडन को नियंत्रित करते हैं। यदि अत्यधिक मात्रा में न्यूट्रॉन उत्सर्जित होता है तो दोस्तों ये क्षणें जो होती हैं न्यूट्रॉन को अवशोषित कर लेती हैं और नाभिकीय विखंडन नियंत्रित हो जाता है। तो नियंत्रक क्षण आप लोग लिख लोगे ना, बेहतरीन, है ना। अब दोस्तों आपका अगला टॉपिक है शीतलक। क्या दोस्तों? शीतलक। शीतलक का मतलब दोस्तों अत्यधिक मतलब हीट या ऊष्मा उत्पन्न हो रहा है तो उसको ठंडा करने के लिए हम शीतलक का प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों नाभिकीय विखंडन की क्रिया को अत्यधिक मात्रा में ऊष्मा को कम करने के लिए, जैसे दोस्तों आपको पता होगा जब नाभिकीय विखंडन होता है तो उसमें अत्यधिक मात्रा में उत्पन्न होती है, ऊष्मा उत्पन्न होती है। इस ऊष्मा को दोस्तों अवशोषित करने के लिए हम पदार्थ का प्रयोग करते हैं दोस्तों, जिससे कि विखंडन मतलब खतरनाक रूप ना ले ले। तो हम इसके जगह हम भारी जल प्रयोग कर सकते हैं या द्रव सोडियम को का प्रयोग करते हैं दोस्तों, जिसको कि हम रिएक्टर में प्रवाहित करते रहते हैं। जैसे देखिए यहाँ से पूरा बना हुआ है शीतलक, जैसे यहाँ से हमने प्रवाहित किया और दोस्तों जैसे मान के चलते यहाँ से प्रवाहित किया और यहाँ से आकर दोस्तों पुनः प्रवाहित किया, फिर यहाँ से निकल गया, ये क्रम चलता रहता है। एक क्रम से मान लेते हैं जैसे कि यहाँ से हमने जाने दिया तो ये बाहर से निकल जाता है, पुनः जाने दिया या दोस्तों इधर से जाने दिया यहाँ से निकल जाता है। एक निश्चित क्रम होता है। मुख्यतः दोस्तों दोस्तों यहाँ से जाता है और यहाँ से निकलकर पुनः बाहर हो जाता है और पुनः जाता है, पुनः यहाँ ठंडा होता है, पुनः ये क्रम चलता रहता है, जिससे अंदर का तापमान ज्यादा नहीं हो पाता। तो आपको लिखना क्या है शीतलक में कि नाभिकीय विखंडन की क्रिया में अत्यधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है। क्या होती है दोस्तों? ऊष्मा उत्पन्न होती है। नाभिकीय विखंडन में अत्यधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है। क्लियर है? और ऊष्मा को अवशोषित करने के लिए दोस्तों हम जो प्रयुक्त पदार्थ का प्रयुक्त करते हैं उसे हम कहते हैं शीतलक, है ना, शीतलक कहते हैं। शीतलक के रूप में मुक्ता भारी जल या द्रव सोडियम का प्रयोग किया जाता है, जिसको दोस्तों रिएक्टर में समय समय पर प्रवाहित करते रहते हैं और जिससे वह ऊष्मा को क्या करता है, अवशोषित करते रहता है। ठीक है, और ये लिख सक, लिख सकते हैं ना आप, आसानी से लिख लेना मेरे भाई। ठीक है, और अपना दोस्तों पांचवा पॉइंट है परिरक्षक। ये दोस्तों जो जो है ना उनको सबको समझना जरूरी है। अब परिरक्षक, परिरक्षक का मतलब होता है पूरी तरह से सुरक्षा प्रदान करना या आवरण प्रदान करना। दोस्तों जो रिएक्टर होता है ना, इस रिएक्टर में नाभिकीय विखंडन की क्रिया होती है और इससे कई प्रकार के किरणें निकलती हैं जो रिएक्टर के पास कार्य करने वाले व्यक्तियों को हानि पहुंचा सकते हैं। जैसे ये रिएक्टर है, इसके आसपास व्यक्ति हैं तो व्यक्तियों को हानि पहुंचा सकती है दोस्तों। इसलिए उन किरणों से सुरक्षा से बचाने के लिए दोस्तों मतलब रिएक्टर के चारों ओर एक कंक्रीट, कंक्रीट मतलब दोस्तों जैसे सीमेंट गिट्टी का एक मोटी दीवार बना दी जाती है। इन दीवारों की मोटाई लगभग दोस्तों दो मीटर होती है, जिन्हें परिरक्षक कहते हैं। ठीक है, कुल मिलाकर आपको समझ में आ गया होगा कि नाभिकीय रिएक्टर के चारों ओर कंक्रीट की दो मीटर मोटी एक परत है ना, जो कि दोस्तों अंदर से आने वाली किरणों को रोकती है, व्यक्तियों को क्षति होने से पहुंचा बचाती है, जिसे दोस्तों हम कहते हैं क्या, क्या कहते हैं, तो परिरक्षक। तो परिरक्षक का काम ही होता है कि नाभिक, नाभिकीय रिएक्टर के से निकलने वाले जो हानिकारक जो दोस्तों किरणें होती हैं उनको रोकना और व्यक्तियों को सुरक्षा के लिए राहत देना, ठीक है ना। तो नाभिकीय रिएक्टर में परिरक्षक का काम होता है व्यक्तियों को बचाना, ठीक है। इसलिए दोस्तों नाभिक, नाभिकीय रिएक्टर के चारों मोटी दीवार बना दी जाती है, जिससे कि उससे नाभिकीय रिएक्टर से निकलने वाली हानिकारक उत्सर्जित किरणें अंदर ही रह जाए, बाहर ना आए, ठीक है। ये चीजें क्लियर हो गए दोस्तों। अब इसका कार्यविधि अपन को थोड़ा सा लिखना है, तो आप लोग हेडिंग डाल लें कार्यविधि। दोस्तों कार्यविधि भी मैं समझा दे रहा हूं और इसके बाद उपयोग, दो चीजें आपको मैं पूरा लिखा नहीं हूं यार, पूरा बुक में आपके में है, आप लोग लिख सकते हैं, आपको समझना है। कार्यविधि देखिए, जब दोस्तों रिएक्टर को चालू कर रहे, देखिए समझिए ना, यहां पर होता क्या है, होता ही है नाभिकीय विखंडन। नाभिकीय विखंडन में पहले चीजें समझ लें। नाभिकीय विखंडन में होता क्या दोस्तों, जब हम किसी नाभ रेडियो एक्टिव पदार्थ पर क्या करते हैं दोस्तों, अल्फा कणों की बौछार करते हैं, न्यूट्रॉन की भी बौछार करते हैं। जैसे यूरेनियम पर दोस्तों न्यूट्रॉन की बौछार करते हैं या बमबारी करते हैं, तो दोस्तों वो अपघटित होता है और दोस्तों वो तीन अन्य नाभिक के रूप में टूटता है और पुनः वो तीन नाभिक और तीन नाभिक के रूप में टूटती हैं और ये क्रम चलता जाता है। तो दोस्तों यहां पर जो क्रिया होती है उससे ऊष्मा उत्पन्न होता है, ठीक है ना। तो ये प्रकार, इस प्रकार के दोस्तों इसमें घटनाएं होती है। तो बात को समझना है कि ये आपके पास नियंत्रक छड़ें हैं, ठीक है। नियंत्रक छड़ें दोस्तों नियंत्रित करती हैं। तो करते क्या है कि रिएक्टर को चालू करने के लिए नियंत्रक छड़े को बाहर कर ली जाती है। मतलब नियंत्रक छड़े को दोस्तों हम बाहर करते हैं तो अंदर की क्रियाएं संपन्न होने लगती है। रिएक्टर को चालू करने के लिए नियंत्रक छड़ें बाहर खींच ली जाती है, जिससे दोस्तों पहले से उपस्थित कुछ न्यूट्रॉन, इसमें जो न्यूट्रॉन है पहले से उपस्थित कुछ न्यूट्रॉन यूरेनियम, जैसे यूरेनियम लिया हमने, यूरेनियम का विखंडन शुरू कर देते हैं। समझें, रिएक्टर को चालू करने के लिए हम नियंत्रक क्षणों को बाहर खींच लेते हैं, जिससे उसमें उपस्थित कुछ न्यूट्रॉन यूरेनियम का विखंडन शुरू कर देते हैं। इस विखंडन के फलस्वरूप तीव्रगामी न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं। न्यूट्रॉन तो उत्पन्न होगा यार, क्योंकि नाभिकीय विखंडन हो रहा है। तीव्रगामी न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं। तीव्रगामी न्यूट्रॉन मंदक, मंदक से टकराते हैं। जैसे मंदक समांतर क्रम में लगे होते हैं तो मंदक से टकराते हैं, जिससे उनकी गति जो होती है दोस्तों मंद पड़ जाती है। ये मंद न्यूट्रॉन अन्य अन्य यूरेनियम को विखंडित करना प्रारंभ कर देते हैं, जिससे रिएक्टर में श्रृंखला अभिक्रिया प्रारंभ हो जाता है और इस श्रृंखला अभिक्रिया को दोस्तों नियंत्रक क्षणों की सहायता से नियंत्रित किया जाता है। क्लियर है? चीजें समझ रहे हैं? रिएक्टर को चालू करने के लिए नियंत्रक क्षण को हम जैसे बाहर खींचते हैं तो अंदर उपस्थित कुछ न्यूट्रॉन यूरेनियम का विखंडन शुरू कर देते हैं और जैसे दोस्तों यूरेनियम का विखंडन होता है तो तीव्रगामी न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं। तीव्रगामी न्यूट्रॉन दोस्तों मंदक से टकराते हैं। मंदक करता क्या है? कुछ अवशोषित करके मंद गति करता है और यही मंद गति की न्यूट्रॉन पुनः यूरेनियम को भी खंडित करते हैं और यह क्रम चलता रहता है, श्रृंखला क्रिया होती रहती है। और दोस्तों हम जो नियंत्रक क्षण होते हैं उससे हम इस अभिक्रिया को नियंत्रित भी करते रहते हैं। तो ये हो गया दोस्तों आपका कार्यविधि। जितना समझाया उतना आप लिख देंगे, बराबर नंबर मिलेंगे। उपयोग में आप लोग लिख लें दोस्तों कि रेडियो आइसोटोपी के उत्पादन में, दूसरा नंबर अधिक पैमाने में ऊर्जा उत्पादन में, प्लूटोनियम के उत्पादन में, है ना, और दोस्तों अनुसंधान कार्यों में, जलपोतों में, वायुयान आदि के नोदक के रूप में, तो इनके विभिन्न जगह प्रयोग किए जाते हैं दोस्तों। अनुसंधान कार्य के लिए मुख्य रूप से आप लिख लें अनुसंधान कार्य के लिए, और दूसरा अधिक पैमाने में ऊर्जा उत्पादन करने के लिए। दो चीज तो आप बिल्कुल याद करें कि अनुसंधान कार्यों के लिए दोस्तों इसका प्रयोग किया जाता है और अधिक पैमाने पर ऊर्जा के उत्पादन में, ठीक है, ये दो इजी भी हैं। और दोस्तों साथ ही याद कर लें जलपोतों, वायुयान आदि में नोदन में, ठीक है, जलपोतों में, वायुयान आदि में नोदन में। तो दोस्तों काफी ये लंबा वीडियो हो चुका है और दोस्तों मैं, मैंने थ्योरी नहीं लिखा है, लेकिन आप लोग आशा करता हूं पूरा समझ लेंगे और लिख लेंगे, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।